नमस्कार, INBCN NEWS की खास पेशकश खास मुलाकात में आपका स्वागत है। दर्शकों, जिस प्रकार से आप जानते हैं INBCN NEWS एवं गोपाल परिवार फाउंडेशन के संयुक्त तत्वावधान से सारथी अभियान चलाया जा रहा है, जिसके तहत सारथी भाइयों के कई सवालों के हल जो है हम इस एपिसोड के माध्यम से देते हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है प्रल्हाद अग्रवाल, जो कि गोपाल परिवार फाउंडेशन के संस्थापक एवं अध्यक्ष है। साथ ही साथ जो है कई सारथी भाइयों के लिए कई सामाजिक कार्य भी वो करते हैं। प्रहलाद जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कड़ी में। तो आज के इस कड़ी में सबसे पहला सवाल आता है, जिस प्रकार से देखा गया है ड्राइवर लाइन में जो काम करते हैं सारथी भाई, उन्हें अलग ही नजरिए से देखा जाता है, उन्हें अलग ही दृष्टि से देखा जाता है। कई उन्हें नशेड़ी बोलते हैं, कई गंजेड़ी बोलते हैं, साथ ही साथ जो है कई उपमाएं उन्हें लगाई जाती है जो कि अराजकता से भरी होती है। इस पर क्या कहना चाहेंगे आप, जो कि एक अच्छी छवि उनकी बन सके और जो धूमिल छवि है उनकी साफ हो सके?
मेरा ऐसा मानना है कि मैं इसके लिए जो प्रयत्न कर रहा हूँ, पहले थोड़ा मैंने सारथी भाइयों से रिक्वेस्ट किया कि आप थोड़ा सा अपने आप को चेंज कीजिए और जो लोग आपकी मेहनत को महत्व नहीं देते हैं और जो लोग आपकी मेहनत को महत्व देते हैं, आपकी मेहनत को महत्व देते हैं, इसीलिए आज सबको सब कुछ मिल रहा है। अगर जैसे छोटी सी एक स्ट्राइक में आपने ये बोला था कि भाई हम गाड़ियां नहीं चलाएंगे, बाजार का भाव बहुत ऊपर चला गया था, लोगों को पेट्रोल नहीं मिला, डीजल नहीं मिला कुछ, तो आपका महत्व तो बहुत है। जो ना समझ हैं वो कुछ भी बोल सकते हैं, पर मेरा एनजीओ तो ये बोलता है कि सारथी को जो वो मेहनत कर रहा है हम उसका मेरे ख्याल दसवां बीसवां हिस्सा ही देते होंगे, उसको जो मिलना चाहिए वो नहीं मिलता। और सरकार से भी मैं अपील कर रहा हूँ कि भाई जहाँ एक तरफ हमारे वहाँ लोगों के लिए काम नहीं है और एक तरफ साथियों की कम से कम लाखों के एवरेज में शॉर्टेज है, तो मैं और बीसीएन चैनल मिल के प्रयत्न करेंगे और एनजीओ से भी, जो दूसरे एनजीओ उनसे भी रिक्वेस्ट करूंगा कि इस पे विचार करके इसके बारे में सीरियसली सोचा जाए और मिनिमम हर साल 25 से पचास हजार साथी नए बने, उसके लिए काम किया जाए।
कुछ दिनों पहले जानकारी आई थी कि नायब कलेक्टर द्वारा जो है सारथी भाइयों के कर्तव्य परायणता पर एवं कार्य परायणता पर सवाल उठाया गया था। क्या कहना चाहेंगे, क्या सत्य परिस्थिति है और क्या बताना चाहेंगे इस पर आप?
जो सारथी भाई सबको पैसा बांटते हैं, आरटीओ को, डीटीओ को, ट्रैफिक वालों को, और जो सरकार के लिए वो काम करते हैं, सरकार से उनको कितनी इनकम है, सरकार उसको जरा सर्वे करे और फिर सारथी भाइयों पे जो भी उनको तानाकशी करनी है करे। सारथी भाइयों को मान सम्मान नहीं दे, दें वो अलग बात है, तो उन पे तानाकशी करने का तो मेरे ख्याल से किसी भी नागरिक को या किसी भी बड़े नेता को या किसी भी सरकारी ऑफिसर को हक नहीं।
अ, देखा गया है सारथी भाइयों के ही सवाल है। दर्शकों, आप गौरतलब है कि दर्शकों इस बात को आप ध्यान में रखें कि ये जो हम इस जिन भी सवालों पर चर्चा कर रहे हैं, सारथी भाइयों द्वारा आए हुए सवाल है और उन्हीं सवालों का हल जो है हम इस कार्यक्रम के माध्यम से आपके सामने आ रहे हैं। और अगला सवाल ये आता है सारथी भाइयों की ओर से, उनकी समस्या है कि कई बार जो है पुलिस द्वारा उन्हें रोका जाता है, कारण ना होते हुए भी उन्हें जो है घूस मांगी जाती है। ऐसा भी जो है आ, कई बड़ा सवाल उन्होंने उपस्थित किया है और कई समस्याएं उन्होंने उपस्थित की है। इस पर क्या प्रयास किया जाना चाहिए, क्या कहना चाहेंगे आप इस पर?
इस पे जो मेरी संस्था प्रयास कर रही है, nagpur की सराउंडिंग में 5 चेक पोस्ट हैं। उन 5 चेक पोस्ट पे अगर सारथी भाई की गाड़ी उसने सही माल भरा है, सब पेपर सही है, सब कुछ है, तो हम सारथी भाइयों तक मीडिया के थ्रू मैसेज पहुंचाना चाहते हैं कि वहाँ कोई भी आपकी गाड़ी रोके, आपकी गाड़ी का आपका लाइसेंस नंबर, आधार कार्ड और आपकी गाड़ी के फोटो हमको भेजिए। हम उस चेक पोस्ट से बात करने की कोशिश करेंगे। अगर वो नहीं मानेगा तो विद इन 3 आवर्स हमारे, हमारे जो हमारे साथ जुड़े हैं सारथी भाइयों का अच्छा करने के लिए वो पहुंच जाएंगे और आपको न्याय दिलाएंगे और आपकी गाड़ी को कोई तकलीफ नहीं होगी।
देखा गया है कई बार जो है सारथी भाइयों के परिजन उनकी ताक में रहते हैं, कब मेरा भाई आएगा, कब मेरे पिता आएंगे, साथ ही साथ कब मेरा जवान बेटा आएगा। ऐसे कई जो है रिश्तेदार ताक में रहते हैं कि सारथी भाई जो है ड्राइवर अपने घर पर जाए। एक असुरक्षितता का माहौल रहता है, एक असुरक्षितता का जो है सवाली निशान उनके मन में उपस्थित होता है। तो ऐसा क्या जो है आपके उपक्रम के तहत, ऐसा क्या है जो आपके अभियान के तहत चलाया जा रहा है ताकि जो है सारथी भाई एक सुरक्षित वातावरण में अपना कार्य कर सके, ताकि सा, साथ ही साथ जो है अपने घर वह सुरक्षित जा सके।
इसमें मेरी संस्था ने तो ये कहा है कि उनको जिस तरह फौजी भी नहीं जा सकता उसी तरह सारथी भाइयों को ये कुछ तो सहना पड़ेगा और वो एक महीने में 2 या 3 दिन की छुट्टी लेकर अपने घर जाएं और उनके मालिकों को चाहिए कि उनकी सैलरी काटे बगैर, उनका कुछ भी नुकसान किए बगैर उनको ये चीज़ें उनको देनी चाहिए, या जिस, जिस एरिया में उनका घर है उस रूट का उसको माल भर दें और 2 दिन घर रुकने की परमिशन दें। और दूसरा जो मेरी संस्था ने चालू किया है, हम बोनस के रूप में हमारी संस्था सारथी भाइयों को 1 रुपया किलोमीटर देती है। तो पहले हमने स्टार्ट किया था कि उसके परिवार को 2000 रुपया उसकी बीबी को या उसके अगर छोटा है तो उसके मदर फादर को मिले, तो वो 2000 से बढ़ा के हम लोगों ने अभी 1 रुपया किलोमीटर किया है। तो वो 4000 रुपये से लेके 8000 रुपये तक हमने उनके घर पे भेजा है। और उससे सारथी भाई थोड़ा सा नाराज हुए हैं कि भाई इतना पैसा आप हमारे घर पे भेजते हो वो खर्च कर देते हैं, ये पैसा हमको दो। हम कहते हैं कि हम जैसे आप हमारे साथी हो, हम आपके परिवार को भी अपना साथी बनाना चाहते हैं, जिससे कि सबको लगे कि हम मिलके काम कर रहे हैं।
साथ ही साथ इस जो है सारथी अभियान के तहत काफी सराहनीय उपक्रम चलाया जा रहा है, लेकिन इस प्रोग्राम के माध्यम से आप इस नई कड़ी में सारथी भाइयों के लिए क्या संदेश देना चाहेंगे?
सारथी भाइयों के लिए यही है कि यही संदेश है कि वो अपनी काम को छोटा न समझें। ये जरूर है कि जैसे फौजी के लिए तकलीफ है कि उनको घर में दो महीने भी नहीं, छह महीने भी नहीं जाने को मिलता, उसी तरह उनको भी नहीं मिलता। और उसके अलावा उनके काम की अगर हम लोग जो आम पब्लिक या, और इसमें मैं ये चाहूँगा कि मैं कोशिश कर रहा हूँ कि सब एनजीओ और वो मेरा साथ दें और सारथी भाइयों को क्या मिलना चाहिए, और उसके लिए कुछ सारथी भाइयों के घर जिस रूट पे हैं, मोटर मालिकों को चाहिए कि उनको उस रूट का माल दे, जिससे कि महीने में वो एक दफा घर जा सके।
दर्शकों, जिस प्रकार से आपने सुना, गोपाल परिवार फाउंडेशन एवं INBCN NEWS के संयुक्त तत्वावधान से जो सराहनीय कदम यहाँ उठाया जा रहा है सारथी भाइयों के लिए, जो कि इस देश के विकास का कना है, इस देश के विकास का बोन मैरो है, उनके सिवा तो देश का विकास ही पॉसिबल नहीं, ये भी जो है कहीं ना कहीं यहाँ प्रतीत होता है। तो कई सवाल आते हैं सारथी भाइयों की ओर से, जिनका हल हम इस एपिसोड के माध्यम से देते हैं, और ऐसे कई सवाल जो है अगली कड़ी में भी आएंगे। मंथन करते हैं अगले एपिसोड के लिए, मंथन करते हैं अगले सवालों के लिए। तब तक के लिए धन्यवाद। मैं था मनीष टेमरे और हमारे साथ थे प्रल्हाद अग्रवाल।